पर नमस्कार, मेरा नाम महेश मिश्रा है और आज हम बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में आपके बीटीसी या डीएलएड चौथे सेमेस्टर से यहाँ पर जो आपका कोर्स चल रहा है हिंदी शिक्षण का, ध्यान दीजिएगा। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आज के आपके टॉपिक को लेकर के, तो हम बात करने वाले हैं संस्कृत शब्दकोश के बारे में, या शब्द जो शब्द भंडार होता है ये क्या होते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा सारे बिंदुओं को अच्छी तरीके से समझने के लिए कि एग्जैक्टली हम इसमें पढ़ने क्या वाले हैं, संस्कृत शब्दकोश का उद्देश्य क्या होता है, उसका अगर परिचय को लेकर के बात करें तो वो सारी चीज़ें हैं क्या। जिन्होंने फॉलो नहीं किया है प्लीज़ आप फॉलो ज़रूर कर लें मुझे। यहाँ पर मेरे एजुकेशनल बैकग्राउंड को लेकर के कुछ बातें लिखी हुई हैं, आप इन्हें भी पढ़ सकते हो। चलिए टॉपिक पे आते हैं। इसमें लिखा हुआ है आपका संस्कृत शब्दकोश। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले तो यहाँ पर लिखा हुआ कि भाई जब शब्दकोश को लेकर के बात करते हो आप तो ये है क्या। सब शब्दकोश मतलब ही होता है कि शब्दों का भंडार। जैसे आप बोलते हो ना इंग्लिश डिक्शनरी है तो उसमें शब्दों का भंडार हो गया आपका जो है अंग्रेजी के शब्दों वाली बात। हिंदी डिक्शनरी को लेकर के जब आप बात करते हो तो शब्दकोश का मतलब जो है वो है शब्दों का भंडार। वर्णमाला क्रम में रखने का अभ्यास करना भी आप एक तरीके से बोल सकते हो, है ना। बोलते हो ना कि ए फॉर एप्पल, एप्पल हो गया तो जैसे कुछ अप्लाई हो गया, या ऐसे वर्ड आप ढूंढते चले जाते हो अकॉर्डिंगली, जैसे आपका अल्फाबेटिकल ऑर्डर होता है वैसे ही वहां पर आपके शब्द जो है वो लिखे हुए होते हैं। कुछ अन्य बिंदु भी हैं, जैसे संस्कृत शब्दकोश में शब्दों को वर्णमाला के क्रम में आ, क्रम में रखने का अभ्यास कराना चाहिए। किससे? छात्रों से। इसमें छात्रों के शब्द भंडार में वृद्धि होती है। संस्कृत शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करने के आ, करते समय वाक्यों की सरलता एवं भावों के स्पष्टीकरण का भी ध्यान देना चाहिए कि एग्जैक्टली वहां पर भाव क्या निकल के आ रहा है, क्या कुछ कहा जा रहा है। ठीक है, सरल वाक्यों में त्रुटि की संभावनाएं बहुत कम होती हैं। ठीक है, जब देखो भाई सरल वाक्य होगा तो इजीली आप प्रोनाउंसिएट कर पाओगे, इजीली आप उसको पढ़ पाओगे, छात्र उसको आसानी से पढ़ सकेंगे और वहां पर जो त्रुटि की संभावनाएं हैं वो कम होंगी। संस्कृत शब्दकोश के अगर उद्देश्यों को लेकर के बात की जाए, लिखा है उच्चारण मूलक संकेत चिन्हों के माध्यम से शब्द के स्वर व्यंजन का पूर्णतः शुद्ध उच्चारण का स्वरूप बताना, अक्षरों की संबद्धता का परिचय कि एक दूसरे से किस तरीके से जो लेटर्स हैं वो संबद्ध हैं, जुड़े हुए हैं, शब्दों का पर्याय बताना कि भाई इसका मतलब क्या है, जो वर्ड है इनकी मीनिंग क्या कुछ निकल के आती है, इनके पर्यायवाची क्या हो सकते हैं, इनके कुछ और मतलब क्या हो सकते हैं, समानार्थी का उदाहरण देना है, एक जैसे अर्थों को लेकर के बात करना कि क्या कुछ हो सकते हैं। अन्य में आप बता सकते हो जैसे चित्र हो गया, रेखा चित्र है, मानचित्रों के आदि के द्वारा अर्थ को स्पष्ट करना। आप ये भी कह सकते हो कि शब्दों का इतिहास क्या है, संबद्धता या निकट या दूर के शब्दों का शब्द रूप क्या हो सकता है, अर्थ रूप क्या है, तुलना कैसे कर सकते हो उनको, ये सारी बातें आपकी इसमें देखने को मिलेंगी जब आप उद्देश्य को लेकर के बात करोगे। आशा करते हैं कि संस्कृत शब्दकोश के उद्देश्य क्या होते हैं ये भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा।
संस्कृत के कठिन शब्दों का चयन और संकलन। यहाँ पर देखिए कुछ आ, कुछ कठिन शब्द होंगे और ये भाई देखो ओवरऑल आप लोग 3rd सेमेस्टर में मैं बता रहा हूँ ये एग्जैक्टली है क्या जो हम पढ़ रहे हैं। भाई हिंदी वाक्यों का संस्कृत में जो आप बोलते हो ना कि हिंदी शब्दों का संस्कृत में जो अनुवाद होगा या संस्कृत में उन्हें कहते क्या हो, यहाँ पर ट्रांसलेशन वाली तो बात आपको देखने को मिलेगी ही, लेकिन फिलहाल यहाँ पर शब्दों को आप, जैसे मैंने बोला कि आपका पेट हो गया, तोंद बोलते हो, तोंद, तोंद को क्या बोलते हो संस्कृत में? तुंदह बोलते हो। आंत को अंतरम बोलते हो। तो ये वही है आपका कि आपके कुछ शब्द हैं उनको आप संस्कृत में क्या कहोगे, वही संस्कृत शब्दकोश है, शब्द भंडार है, जिनके बारे में हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं। तो समोसा देख लीजिए, श्रृंगार क्या लिखा है, श्रृंगाटकम करके लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ये। जलेबी को आप क्या बोलते हो, तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि जलेबी को आप सुधा कुंडलिका बोलते हो। थोड़ा सा एक बच्चों को कैसे आप बताओगे उसके बारे में यहाँ पर लिखा है ये कि समोसा तो आपने खूब खाया होगा, आपको पसंदीदा भी होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि समोसे को संस्कृत में क्या कहते हैं? क्या बच्चों आप जानते हो कि आपको जो है समोसे को संस्कृत में क्या कहते हैं? ये आप पढ़ाओगे बच्चों को तो कुछ इस तरीके से बताओगे, ठीक है। ओके, खीर को लेकर के बात हो गई तो खीर को संस्कृत में पयास करके बोलते हैं। दूध को दूधती हो गया। आलू पोहा करके लिखा हुआ है तो आलू पोहा को देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है आलूकम तड़कुलम, सॉरी तड़कुलक है। गुलाब जामुन को आप पाटल मधुक्षद करके बोलते हो, या फिर हलवा को जो है अलगू कर करके बोल देते हो। नारियल की बर्फी जो होती है नारिकेलम चतुष्क, देखिए नारिकेलम मतलब तो नारी नारियल होता ही है, बर्फी को चतुष्क करके बोल दिया है। तो ये कुछ शब्द हैं यहाँ पर जो ओवरऑल थे। अब यहाँ पर चलिए हम लिस्ट के हिसाब से बात कर लेते हैं इनको, ध्यान दीजिएगा। और मैंने इंग्लिश में भी उनको बताया हुआ है। इनका जब आप उच्चारण करोगे, ये देखिए क्या लिखा है, ये हिंदी में उच्चारण, जैसे मैंने बोला आसंदाह तो ये आसंदाह लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या लिखा आसंदाह। मैंने बोला तालाह तो यहाँ पर तालाह लिखा है, ठीक है। इंग्लिश में जैसे चेयर हो गई, कुर्सी को भाई क्या बोलते हो आप, आसंदाह बोलते हो। एक एक शब्दों को समझते जाइएगा, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हो यहाँ से प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है, वही आपके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। चलिए जी, तो लॉक का क्या हो गया, ताला करके लिखा हुआ है। दंड दीपह, ट्यूबलाइट को क्या बोलते हो, दंड दीपह करके बोलते हो। समीरकः मतलब आयरन बॉक्स होता है, लोहे का जो बॉक्स होता है। बैग को बोलते हो स्यूतः, ये स्यूतः लिखा हुआ है कि आप इसे प्रोनाउंसिएट कैसे करोगे वो वाली लाइन ये आपकी दिखा रही है, मतलब ये वाला कॉलम आपको दिखा रहा है। इसको देख लेते हैं, इसमें लिखा है अग्निपेटिका, मैच मैच बॉक्स, जो बोलते हो ना कि आपका माचिस बोल देते हो, माचिस की डिब्बी, मैच बॉक्स, तो अग्निपेटिका बोलते हैं इसको। टॉर्च हो गया। कर दीपा मतलब ऐसा दीप जो आप कर मतलब हाथ में लेकर के जिसको जला सकें वो टॉर्च होता है। मैट, चटाई को आप कटह बोलते हो। स्विच जो होता है उसको पिंजह करके बोलते हो, पिंजह लिखा हुआ है आपका ये। मिरर यानी दर्पण जो होता है, शीशा बोलते हो, दर्पणः करके लिखा है यहाँ पे, क्या लिखा है, दर्पणः। ओके, नलिका, टैप, क्या लिखा है, टैप लिखा है, नलिका को आप टैप करके बोलोगे। आगे देखते हैं हम, ये है आपका, ध्यान दीजिएगा कुछ और शब्दों के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे आप टेलीफोन को बात करते हो तो सबसे पहले की, की मतलब चाबी होती है जिसको आप कुंजिका बोलोगे। दूरवाणी करके लिखा हुआ है तो टेलीफोन होता है। अलमीराह, अलमारी को कपाटिका करके कहते हो आप। डस्टबिन, बिल्कुल आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हो ना, कूड़ेदान को लेकर के, तो यहाँ पर अवकरिका, क्या है अवकरिका, इसको संस्कृत में बोलते हैं। यहाँ पर ओवन या स्टोव जो होता है जिस पर आप जलाते हो तो उसको चुल्ली करके बोलते हैं आप। ब्रूम जो है वो आपका क्या होता है, सम्मार्जनी। हाँ जी। फिर क्या लिखा है आपका, फूट रग करके है, पाद शोधनम करके, शोधन करना है ना, शोधन करना, जैसे परिशोधन परिष्कृत करने वाली जो बात होती है, तो पैर का शोधन करने वाली चीज कॉम्ब कंघा है आपका, कंकता क्या है, कंकतम, ठीक है, ये चीज हो गया आपका। देखिए इसमें कंकातम, यहाँ आप जैसे इसको पढ़ने में आपको दिक्कत हो जाती है तो ऐसे में इसीलिए लिखा हुआ देखिए कंकातम करके लिखा है। फिर बेड मतलब आपका जो बिस्तर होता है उसको यहाँ पर सैया करके लिखा हुआ है, जैसे सर सैया के दोहरे जो नाविक के तीर है ना, देखकर में छोटे लगे दगाव करे गंभीर, या आप कहते हो ना सर सैया पर जो है एक तरीके से तो लेटे रहना या ऐसे उसमें, तो सैया क्या है आपका, सैया लिखा हुआ है, वो बेड होता है। जवनिका, कर्टन, पर्दा, ठीक है। बॉक्स, बक्सा जिसको बोलोगे आप, पेटी का लिखा हुआ है, पुष्पाधानी, ये होता है फ्लावर वेस करके आप उसे बोलोगे। आगे देखते हैं इसमें तुंदह, देखिए अभी मैं बता रहा था वही चीज है यहाँ पे। तुंदह का मैंने यहाँ पर तोंद लिखा हुआ है, सीधे सीधे आपका पीठ का आपका पृष्ठम होता है, आंत का अंतरम होता है, कमर को आप कटी बोलते हो, बहु का बाह होता है। उसके बाद रुपयकम, क्या लिखते हो आप, रुपयकम का रुपया, वर्तिका का मतलब बत्ती होता है। कैदी, कैदी आप बोलोगे, आप बोलते हो जो है हिंदी में, और बंदी होता है जो आप संस्कृत में कहते हो, ठीक है, बंदी कहते हो ना आप, कहते हो बंदी फरा, बंदी फरार हो गए, तो पता नहीं होता आपको, आपको लगता है हिंदी शब्द का प्रयोग हो रहा है, लेकिन एग्जैक्टली वो क्या है, संस्कृत का शब्द होता है। न्यूज़पेपर में देखते होगे आप लोग, ओके, ये बात हो गई। उसके बाद हम आगे देखते हैं, ध्यान दीजिएगा, श्यनः मतलब बाज होता है, मक्षिका मतलब मक्खी है, कपोतः मतलब कबूतर होता है, बकह मतलब बगुला हो गया आपका, कलिंगम मतलब तरबूज हो गया, वृत्त करकटी मतलब होता है खरबूज, बदरी फलम आपका बेर हो गया, मरालाह जो है वो हंस होता है। ये सारी चीज़ें आप पहले भी पढ़ के आए हो और अभी मैं आपको फिर से पढ़ा रहा हूँ। यूपी टेट के लिए तो आपकी इंपॉर्टेंट है ही है जो संस्कृत ले रहे हैं, साथ में आपका ये डीएलएड बीटीसी के लिए भी इंपॉर्टेंट तो है ही है, ठीक है। बीएड वाले भी आप यहाँ से देख सकते हैं। आपको मैं बता दूं, ध्यान दीजिएगा, कुछ और शब्द हैं जिनके बारे में चलिए हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, कुछ और शब्दों के बारे में, जैसे आप कलम को क्या बोलते हो? लेखनी बोलते हो। क्या बोलोगे? लेखनी। ये होती है कलम, ठीक है। मैंने बोला आपका अनार, तो अनार को क्या बोलोगे? दाड़िमम। आप पढ़ के आए हो, बस मैं आपको रिवीजन आपका करवाए दे रहा हूँ। दाड़िमम करके बोलोगे। आम को आप आम्रम फलम बोलते हो या आम्र बोल देते हो, नारियल को नारिकेल, नारिकेलम बोल देते हो या नारिकेल फलम, वो भी सही है आपका। संतरा का क्या होता है? नारंगम, नारंगम। ये क्या है? संतरा हो गया। अंजीर को अंजीरम बोल देते हो। अंगूर को द्राक्षा फलम, क्या बोलते हो? द्राक्षा, द्राक्षा फलम। ये क्या होता है? अंगूर का होता है, ठीक है। इंसाफ का न्यायः, न्यायः आपने बोल दिया, समझिए इंसाफ हो गया, ठीक है। न्याय मतलब इंसाफ हो गया। ऐसे ही जैसे आप लीजिए ना राजा लिखते हो तो उसको क्या बोलते हैं? नृपः बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नृपः बोलते हैं राजा को। कुछ मेन मेन जो शब्द हैं उनको लेकर के मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। बंदूक, बंदूक को क्या बोलते हैं? भुसुंडी, भूसुंडी, बंदूक, ये होता है आपका, ठीक है। कुछ और ले लो, नींबू को बोलते हैं निम्ब फलम। क्या होता है? निम्ब फलम। ऐसे लिखोगे निम्ब फलम, ये होता है क्या आपका, जब आप नींबू के बारे में बात करते हो। भौरा का भ्रमरहा होता है, अभी मैं बता चुका हूँ आपको, ठीक है। मुर्गा का जैसे कुक्कुटह करके आप लिखते हो। चटका मतलब चिड़िया होती है, उलूका मतलब उल्लू होता है, शुकहा मतलब आपका तोता होता है, काका मतलब कौवा होता है। दोस्तों आशा करते हैं कि काफ़ी कुछ शब्दों को के बारे में आपने यहाँ से सीख लिया होगा। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा। अगर लग रहा है कि यहाँ पर आपको अच्छे से कोई चीज़ बताई जा रही है तो एक लाइक तो बनता ही है। जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। शुक्रिया आप सभी का, तब तक के लिए।